एक समय की बात है, मुंबई नाम के शहर में दो दोस्त हुआ करती थी, जिनमें से एक का नाम था जानवी और दूसरी का नाम था इशिता। वे दोनों बचपन से एक दूसरे की पक्की सहेलियां थीं। एक दिन वो दोनों पार्क में बैठी हुई होती हैं। तभी इशिता बोलती है, यार तुझे पता है पड़ोस में ना एक बहुत अमीर लड़की आई है, उसका नाम वानी है। पता है बहुत खूबसूरत है और उसके पास इतने खिलौने हैं कि हम लोग गिन भी नहीं पाएंगे। उसकी एक बड़ी बहन है, एक छोटी बहन है, उसके मॉम एंड डैड हैं। यार वो मुझे बहुत अच्छी लगती है, मैं तो जा रही हूँ उससे दोस्ती करने। तू चलना यार, यहाँ पे क्या बैठी रहती है तू हर समय चुप चुप चुप। अब बोलेगी कुछ? हाँ वो तो सुंदर है, उसका घर भी सुंदर है, उसके खिलौने भी सुंदर है, लेकिन क्या उसका दिल सुंदर है जैसे हम दोनों का है? या क्या तू हर समय दिल सुंदर है दिल सुंदर है कहती रहती है। चुप कर ले अब, मैं तो चली उसके घर। तुझे जाना है तो जा, हम हम लोग मिडिल क्लास हैं एंड अगर उसने हमें धक्के मार के घर से निकाल दिया तो हम क्या करेंगे? हमारी तो इंसल्ट ही हो जाएगी। तुझे इंसल्ट करानी है तो तू जा, ठीक है, तुझे जो ज्ञान देना है तू देती रहे, मैं तो जा रही हूँ, बाय। हे भगवान, इस लड़की का क्या होगा पता नहीं। मैं तो जा रही, तुझे नहीं जाना तो मत जा। वाह यार, इनका गेट तो कितना फैंसी है, मन तो कर रहा है कि इसी से सटी रहूं, लेकिन ठकठकाना होगा। मैं जल्दी से गेट ठकठकाती हूँ फिर से एक बार।
लगता है कि कोई गेट बजा रहा है। बेबी बेबी देखो तो जरा गेट पर कौन है।
मम्मा आप खुद ही देख लो ना।
उफ, ये लड़की कोई बात ही नहीं सुनती है। जाकर देखती हूँ मैं कि कौन आया है गेट पर।
अभी दरवाजा खोलती हूँ।
आप आप कौन हो बेटा? और आप हमारे घर में खिया खा रहे हो? लगता है कि आप वानी बेटे के फ्रेंड हो। क्या नाम है आपका? कभी आपको देखा नहीं।
आंटी मेरा नाम इशिता है एंड मैं वानी की फ्रेंड बनना चाहती हूँ। प्लीज़ आप वानी को बुलाइए ना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। हाँ ज़रूर बेटा, मैं अभी बुलाती हूँ। बेटे वानी, बेटे वानी नीचे आना, तुमसे कोई मिलने आया है।
लगता है कि मुझसे कोई मिलने आया है, मुझे जाना चाहिए। <laughs> तुम कौन हो और मेरे घर में खिया खा रही हो?
हाय वानी, मेरा नाम है इशिता एंड मैं तुमसे फ्रेंडशिप करना चाहती हूँ। प्लीज तुम मेरी फ्रेंड बनोगी, प्लीज प्लीज प्लीज।
हम्म, देखने में थोड़ी मिडिल क्लास लड़की लगती है और ज़्यादा खूबसूरत भी नहीं है। आ, मन तो नहीं कर रहा ऐसे फ्रेंडशिप करने का, लेकिन बोल तो नहीं सकती ना कि नहीं करूँगी। एक काम करती हूँ, अभी के लिए बस हाँ बोल देती हूँ।
क्या सोचने लगी वानी, बताओ ना प्लीज, मुझसे फ्रेंडशिप करोगी?
हाँ हाँ, क्यों नहीं क्यों नहीं, मैं तुम्हारी फ्रेंड बनना चाहूंगी। तुम तो बहुत ही खूबसूरत हो।
Thank you so much. क्यों ना हम किसी पार्क में जाकर एक साथ मिलकर आराम से बैठकर बातें करें। हाँ हाँ श्योर श्योर, चलो चलो चलते हैं। मैम मैं इशिता के साथ जा रही हूँ पार्क में, मैं शाम छह बजे तक आ जाऊंगी, बाय बाय। हाँ हाँ बाय बेटा। हाँ चलो बेटा तो गई, अब मैं घर के बाकी काम निपटा लेती हूँ। इतना साफ कर लिया मैंने। क्यों ना हम किसी पार्क में चले? पार्क में तो जानवी है। नहीं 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 नहीं, हम लोग पार्क में नहीं जाएंगे। तो क्या हम लोग रेस्टोरेंट चलें? हाँ हाँ चलो रेस्टोरेंट चलते हैं। तो हम रेस्टोरेंट आ गए हैं। देखो तो कितनी प्यारी वॉल है पीछे से। हाँ धीरे धीरे उन दोनों की दोस्ती गहरी होती जा रही थी, लेकिन वानी कभी भी उसे अपनी सच्ची दोस्त नहीं मानती थी। लेकिन वहीं इशिता अपनी सच्ची दोस्त सिर्फ वानी को मानती थी और वो जानवी को बिल्कुल भूल चुकी थी। अरे वो तो इशिता लग रही है। आ, मैं जल्दी से जाती हूँ उसके पास, कितने दिन होगी मिली भी नहीं मैंने, जल्दी जाती हूँ। हाय इशिता, कैसी हो? कितने दिनों से हमारी बात नहीं हुई थी, तो मैंने सोचा आज तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, आज तो तुमसे बात करके रहूंगी, वो भी बहुत सारी। पहले तो तुम अपना ये कंधे पे जो मेरा हाथ रखा है ना वो हटाओ। क्यों, क्या हो गया, कुछ हुआ है क्या? मैंने कहा हटाओ। अच्छा छोड़ो इन सब बातों को, तुम मुझसे बात मत किया करो। ये कौन चिल्लाया? एक मिनट एक मिनट, ये सब छोड़ो, तुम मुझसे बात मत करो, जाओ यहाँ से, मुझे तुमसे बात नहीं करनी, जाओ यहाँ से। ठीक है <laughs> जा रही हूँ। अब मैं इशिता की बेस्ट फ्रेंड नहीं रही। एक दिन इशिता ऐसे ही घूम रही थी रास्ते पर, तब जोर की बिजली कड़की। हाँ, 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 ये क्या हो रहा है? बिजली कड़क रही है, मुझे डर लग रहा है। एक मिनट एक मिनट, यहाँ पास में ही वानी का घर है, मैं वानी के घर चली जाती हूँ। बेटे वानी, देखना जरा गेट पर कौन है। ओके मामी, I am going. चलो मैं देखती हूँ कि कौन है। हम्म, अरे इशिता, तुम इतनी बारिश में यहाँ क्या कर रही हो? इतनी बिजली कड़क रही है। हाँ ना, इसलिए तो मैंने सोचा तुम्हारे घर आ जाऊं। चलो घर के अंदर चलते हैं तुम्हारे। बिल्कुल भी नहीं, तुम मेरे घर के अंदर नहीं आ सकती। अपने इन स्नीकर्स को देखो, एकदम कीचड़ लगे हुए हैं। I am sorry but मेरे घर में न्यू कारपेट आया है वन लाख रुपीस का, एंड मैं नहीं चाहती कि तुम जैसी गरीब लड़की उसे खराब करे। प्लीज मेरा विश्वास करो, मैं गंदा नहीं करूंगी कुछ भी। प्लीज मुझे अंदर ले आओ। कहा ना बिल्कुल भी नहीं, निकलो मेरे गेट से, निकलो। और वानी उसे धक्के मार के अपने घर से निकाल देती है। वानी ने तो मुझे अपने घर से ही निकाल दिया। हम्म, अच्छा हुआ कि आज मैं थोड़ी देर बाहर आ गई, कितनी अच्छी हवा चल रही। अरे वो क्या है?
ये तो इशिता है। इशिता इतनी बिजली में अकेले वहाँ क्या करी है? ओ my God, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं जाती हूँ उसके पास। इशिता तुम यहाँ क्या कर रही हो? इतनी बिजली कड़क रही है, तुम्हें कुछ हो जाएगा तो?
आ, वो मुझे वानी ने अपने घर से निकाल दिया।
क्या वानी ने तुम्हें अपने घर से निकाल दिया?
हाँ, मुझे वानी ने अपने घर से निकाल दिया।
अच्छा इन सब बातों को छोड़ो, तो मेरे घर चलो जल्दी से, बहुत लेट हो रहा है।
आओ अंदर आओ, अंदर आओ। तुम्हारा कारपेट गंदा नहीं होगा क्या? नहीं होगा, तुम अंदर आओ। तो तुम अब बताओ मुझे कि क्या हुआ, तुम इतनी उदास इतनी अपसेट क्यों हुए? क्या हो गया अगर वानी ने घर से निकाल दिया तो? मैंने तुमसे बहुत बुरा व्यवहार किया ना, और मैंने तुमसे उस दिन बात भी नहीं की। मैं बहुत घमंड में आ गई थी कि मेरे दोस्त वानी जैसी है, लेकिन मुझे घमंड में तब आना चाहिए था जब तुम मेरी दोस्त हो। मैंने अब सीख लिया है, हमें किसी की पैसे या सुंदरता नहीं देखनी चाहिए, हमें हमेशा सबका दिल देखना चाहिए।
हाँ तो तुम्हें समझ में आ ही गया।
ओ मेरी प्यारी दोस्त।